स्वागत और अभिनंदन। आज इस वीडियो के माध्यम से एक बड़ा रोचक विषय निकल के आया है कि कुछ लोग कहते हैं हिंदू सनातन धर्म के तथाकथित धर्माधिकारियों का कहना है कि काशी में जो अंतिम समय में, जीवन के अंतिम समय में जो मृत्यु को प्राप्त होता है या जो काशी में वास करता है तो उसका मोक्ष हो जाता है। ये कितना सच है, कितना झूठ। इस बात पे कबीर ने भी बड़ा कठोर प्रहार किया है। कबीर जी ने काशी के पंडा पुजारियों का कहना है कि जो मगहर में मरता है, मगहर में जाके मरता है तो उसका नरक होता है। कबीर जी ने अपने अंतिम समय में मगहर में ही प्राण त्यागे थे लोगों की धारणा को बदलने के लिए। फिर आखिर सच क्या है? कौन सी काशी है जहां पर प्राण त्यागने से मोक्ष होता है? ध्यान दे के सुनिएगा। कई सारे पापी पाखंडी जीवन भर लूटमार करते हैं। बहुत सारे ऐसे बनिया हैं, बहुत सारे ऐसे सुनार हैं, बहुत सारे ऐसे पैसे वाले हैं, जिंदगी भर खूब ब्याज लिया, खूब जनता का खून चूसा और लास्ट में आ गए काशी में एक धर्मशाला ले लिया, एक कमरा ले लिया कि भगवान शंकर हमारा मोक्ष कर देंगे। अगर ऐसा होता तो तुलसीदास बाबा ये कभी नहीं कहते, तुलसी साहब कभी ये नहीं कहते कि कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, कि कर्म ही प्रधान है। आप अच्छा करोगे तो अच्छा होगा, बुरा करोगे तो बुरा मिलेगा। जैसा बीज बोएंगे आप वैसा ही फल आता है। ये कुदरत का, यह प्रकृति का न्याय है, संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन है। लेकिन पाखंडियों ने तो अपनी दुकानें चलाने के लिए ऐसा प्रचार कर रखा है, क्योंकि लोग आएंगे, सेठ साहूकार आएंगे, उनको काशी में आएंगे कि उनका मोक्ष हो जाएगा, उद्धार हो जाएगा और उनसे खूब पैसा लूटा जाएगा। यह है और नहीं तो ये क्या है? अब कुछ लोग कहते हैं कि आप हिंदू धर्म की ही बुराई करते हैं। ये बुराई नहीं है, ये धूल झाड़ रहा हूँ। अगर हमारा मकान गंदा है, हमारा कमरा गंदा है, मैं भी हिंदू धर्म से बिलोंग करता हूँ, तो पहला अधिकार, पहला कर्तव्य हमारा है हम अपने घर की गंदगी को दूर करें। मैं मुसलमानों पे भी बोलता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। जहाँ जैसा दिमाग में आ जाए मैं उसी पे बोलने लगता हूँ, जैसी मुझे प्रेरणा मिल जाए।
तो ऐसा मत सोचिए, अगर डॉक्टर तुम्हारा फोड़ा को दबा रहा है तो मवाद निकालने के लिए तो दर्द तो होगा ही ना, कष्ट तो होगा, चीखोगे चिल्लाओगे, लेकिन तुम्हारे भलाई के लिए दबाया जा रहा है। मैं उन पंडा पुजारियों से भी, कथावाचकों से भी कहना चाहता हूँ कि धर्म के नाम पर पाखंड क्यों करते हो? क्योंकि हमारी गीता में लिखा है कि कर्मण्येवाधिकारस्तु मा फलेषु कदाचन। एक जगह लिखा हुआ है जन्म कोटि शतरपि, थोड़ा ऊपर नीचे हो रहा है यह सूत्र, कि करोड़ों जन्मों में भी आप अपने किए हुए कर्मों से पीछा नहीं छुड़ा लेते, छुड़ा सकते हो जब तक कि उनको भोग ना लो। जन्म कोटि शतरपि न क्षीयते, आपके क्षीण नहीं होंगे वो कर्म। मंदिर में चले जाओ, मस्जिद में चले जाओ, बुरे कर्मों का तो फल तुमको भोगना ही होगा। तो आखिर वो कौन सी काशी के बारे में कह रहे हैं? गुरु माला का सूत्र कहता है, गुरु सूत्र कहता है कि तीन सूल के ऊपर काशी, तहरे मोरे गुरु अविनाशी। जो तीन सूल हैं, भगवान शंकर के का हाथ में त्रिशूल रहता है, तिर माने तीन होता है, तो जो तीन सूल हैं, तीन कांटे हैं, तीन बैरियर हैं। पहला सूल तमोगुण, दूसरा रजोगुण, तीसरा सतोगुण। इन तीन सूल के चक्कर में जीवात्मा फंसा हुआ है। इन तीन सूल के ऊपर काशी है, या फिर यूँ कह सकते हैं कि जो इडा नाड़ी है, पिंगला नाड़ी है और सुषुम्ना है, तो ये आज्ञा चक्र पर जाकर के इनकी संधि होती है और उससे ऊपर काशी का स्थान है। तीन सूल के ऊपर काशी, तहरे मोरा गुरु अविनाशी। जो गुरु अविनाशी है, शंकर को अविनाशी बोला गया है। गुरु अविनाशी का हूँ मैं खासा, भूत पिशाच ना आवे पासा। जो शंकर जी का खास होता है उसे भूत पिशाच नहीं सताते हैं, लेकिन अविनाशी शंकर की बात हो रही है और उस काशी की बात हो रही है कि आप जहाँ पर अंतिम समय में अपने प्राणों को चढ़ा करके आप अपनी उस काशी में स्थापित कर दीजिए, अर्थात आप अपने आज्ञा चक्र पर, गीता में भी कहा है कि सर्वद्वाराणि संयम मनोहृदय नृद्य च, अपने मन को अपनी इंद्रियों के विषयों से खींच करके और अपने आज्ञा चक्र में उसमें स्थापित करो, अपनी ऊर्जा को मूलाधार चक्र से उठा के। ये तो योगिक प्रक्रिया है। ये उस काशी को नहीं जाना है ट्रेन में बैठ के, हवाई जहाज में जहाँ पर पंडे हैं, जहाँ पंडों ने लूट मार मचा रखी है। तुम्हें अपने गुरु से ऐसा सूत्र सीखना, ऐसा मंत्र सीखना, ऐसी प्रक्रिया सीखनी है कि तुम्हारा नीचे से मूलाधार से ध्यान खींच के, प्राणों को खींच करके आप अपने आज्ञा चक्र पे, अर्थात उसके ऊपर ही काशी है। आज्ञा चक्र एक गेट है काशी का, बैकुंठ का, परम धाम का। तो आपको वहाँ पर प्रतीक्षा करनी है, वहाँ पे आपको वेटिंग में रहना है। अगर आप ऐसा जिस दिन कर पाएंगे तभी आप मोक्ष को प्राप्त होंगे। यही सच्ची मुक्ति होती है। तभी भगवान शंकर शिव जो अविनाशी गुरु हैं वो आपकी चेतना को ऊपर खींच लेंगे परम धाम में, परम शून्य में। अगर इतना आसान होता कि ये काशी जो जौनपुर के पास है, इस काशी में जो मुगल सराय से पीछे आगे जो काशी है, अगर इसमें जाने से सबका कल्याण हो जाएगा तो कर्म का सिद्धांत कैसे सफल होगा? फिर तो वो मिथ्या हो जाएगा। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि काशी में जाने से मुक्ति नहीं होगी, लेकिन वो हमारे शरीर के अंदर काशी है, उस काशी में जाइए, उस गंगा में स्नान करिए, आप वहाँ पे डेरा डालो, जैसे तुम धर्मशाला में डालते हो, अपने आज्ञा चक्र पे डेरा डालो। ये तकनीकी, ये ज्ञान आपको किसी पारंगत, जो कि योग क्रिया में पारंगत गुरु होगा, वही आपके लिए सिखा सकता है और सिद्ध करा सकता है। नहीं तो प्रवचन में तो बहुत सारे कथावाचक जो कि रंडियों की तरह श्रृंगार करे होते हैं, सेंट छिड़के होते हैं, माला डाले होते हैं, पूरा कपाल हाथी की तरह माथा रंगा हुआ होता है। बहुत सारे तुम्हें थोक के भाव में तुम्हें गुरुमंत्र देने को तैयार बैठे हैं। Okay, thank you so much. Om Shanti.